फेडरेशन ऑफ इंडियन पब्लिशर्स द्वारा आयोजित Excellence in Book Production पुरस्कार समारोह में इस एसोसिएशन के एमरेट प्रेसिडेंट श्री अशोक के घोष जी, इस एसोसिएशन के प्रेसिडेंट श्री रमेश के मित्तल जी, प्रणय गुप्ता जी, नवीन गुप्ता जी, विजय आहूजा जी, मैं सबसे पहले उन पब्लिशर्स को, उन ऑथर को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं जिनको आज पुरस्कार प्राप्त हुआ है। भारत नहीं, पूरी दुनिया के अंदर भारत की प्राचीनतम संस्कृति, सभ्यता, एक लंबा हमारा विरासत है। हमारी लेखकों की, प्रकाशकों की, और प्राचीन रूप से भी हम देखें, वेद से लेकर पुराण से लेकर सब चीज़ों को अनुभव करें तो हमारे ऋषि मुनि संत इतने विद्वान थे कि वाणी से ही लेखन लिख देते थे। ये हमारी विरासत है और उस विरासत को आप सब महानुभावों ने आगे बढ़ाया। अलग अलग क्षेत्रों के अंदर उन सब ऑथर्स का, उन लेखकों का हम याद करते हैं जिन्होंने भारत की समृद्धि दुनिया तक पहुंचाने का काम किया। भारत की विरासत, भारत की संस्कृति, भारत का आध्यात्म, भारत का विज्ञान, विज्ञान से संस्कृति, और कितनी समृद्ध भाषाओं के अंदर लेखकों ने अपनी कलम से लिखा, मन मस्तिष्क वाणी से जो विचार आए उन विचारों को कलम से लिखा और आप सबने उन विचारों को जो उन्होंने कलम से लिखा उसको एक प्रकाशक के रूप में छाप कर दुनिया के अंदर विस्तार करने का काम किया। तो उसमें बहुत बड़ी लेखकों की भूमिका है, लेकिन लेखकों की भूमिका से ज़्यादा आपकी भूमिका है कि जब कोई लेखक कोई चीज़ को लिख देता है तो उसको ठीक से एडिट करना, उसको ठीक से डिजाइन करना, उसका लुक ठीक से देना और प्रकाशक के साथ उस किताब को दुनिया के अंदर पहुंचाने का काम, उसमें प्रकाशकों की बहुत बड़ी भूमिका रही है। और दुनिया के अंदर व्यक्ति रहने रहे, उनके विचार चलते हैं और विचारों की अभिव्यक्ति उन किताबों से मिलती है। जब विचार रहेंगे और विचारों की अभिव्यक्ति किताब में होगी, जो लेखक ने लिखे हैं, उसका प्रकाशन का काम आपने किया, फिर आहूजा साहब जैसे लोगों ने उसको दुनिया में पहुंचाने का काम किया। तो एक बहुत बड़ी कड़ी है, उस कड़ी में प्रकाशकों की भूमिका भी महत्वपूर्ण है। और मुझे लगता है कि दुनिया के अंदर जहां के लेखक जितनी महत्वपूर्ण बातें उन्होंने उस देश के बारे में, उस देश के विचार के बारे में, उस देश की संस्कृति के बारे में, उस देश के आध्यात्मिक ज्ञान में, उसके विज्ञान में, ये एक सेक्टर है, लेकिन उसके साथ साथ शिक्षा का, विज्ञान का, छोटे छोटे बच्चों को ज्ञान से उसकी जीवन के मन मस्तिष्क की को डेवलप करना, ऐसे बहुत, मैं कितनी चीजें बताऊं कि कितना एक लंबा सेक्टर है जो उसको ठीक से करने का काम प्रकाशकों के रूप में आपकी भूमिका बहुत बड़ी रही है। अगर कोई लेखक के मन में विचार भी आ जाता, कलम से लिख भी देता, और लेखक का विचार भी बहुत अच्छा था, कलम भी अच्छी थी, विचार भी अच्छा था, लेकिन अगर उसके प्रकाशक ठीक नहीं होते तो उसके विचार नहीं पहुंचते। इसलिए प्रकाशक की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण है कि उसके विचारों की, उसकी अभिव्यक्ति को ठीक से पहुंचाने का काम और उस किताब का प्रकाशन करना और किताब को फिर बुक सेलर तक पहुंचाना। क्योंकि कई बार कोई किताब अगर कमजोर भी हो, चलने वाली भी नहीं हो, लेकिन उसका प्रकाशक अगर बढ़िया होता है तो प्रकाशक के नाम से ही किताब चल जाती है। कई हम बाहर देखते हैं इसके प्रकाशक कौन है, तो उस प्रकाशक के नाम से ही किताब चल जाती है। तो उस प्रकाशक की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण। हम जब पुस्तक मेले में मैं जाता हूँ, पढ़ने का तो समय कम मिलता है, लेकिन किताबों को समझने का, किताबों को पढ़ने का, और मेरा अपना मानना, सबका अपने अपने विचार होते हैं, मेरा मानना है कि व्यक्ति का सबसे बड़ा साथी कोई है तो वो किताब है। उसके हर जीवन के संपूर्ण विकास के अंदर अगर सबसे कोई उसकी साथी के रूप में काम करता है तो वो किताब काम करती है। चाहे बालक जब पैदा होने के बाद, जब कक्षा, आजकल तो माएँ 2-3 साल में तो पढ़ने भेज देती है, तो 3 साल के अंदर पढ़ने भेज दे तो उसके लिए किस तरीके से उसको शुरू से ही उसके मन मस्तिष्क को डेवलप करना, उसके लिए उसके उस तरह की किताब होती है। फिर वो आगे जाता है, किताबें, किताबों के अक्षर, उसके बाद उस अक्षर के ज्ञान को सीखना, उससे लेकर उसके जीवन के अंतिम क्षण तक, मनुष्य अंतिम क्षण में भी अपनी जिंदगी के अच्छे दिनों को अगर अंतिम क्षण में ठीक से जी सकता है तो किताब उसके साथ ही रह गई, तो वो जीवन के अंतिम क्षण को भी ठीक से जी सकता है। और कोई भी व्यक्ति जीवन के अंदर अपने व्यक्तित्व में बदलाव ला सकता है।
कोई अगर अवसाद में ग्रसित है तो किताब से उस अवसाद को काम करने की ताकत भी किताब में है। तो किताब तो जितनी उसकी महिमा की जाए उतनी कम है। और मुझे पता है कि जो जो हम किताब पढ़ते हैं, व्यक्ति जिंदगी में अपने हर जीवन के व्यक्तित्व को डेवलप कर सकता है। और इसीलिए जब रमेश जी आए तो मैंने कहा मुझे शौक है, तो मैं इनसे बहुत सारी इंक्वायरी करने लगा। जब भी कहीं छोटा मोटा पुस्तक मेला, बड़ा पुस्तक मेला लगता है तो मैं घंटे उनमें गुजारता हूँ। कोई भी प्रकाशक आ जाए, कोई लेखक आए, विचारक आए, तो उनसे समझने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि किताब में विरासत भी रहती है, इतिहास भी रहता है, वर्तमान भी रहता है और भविष्य भी रहता है। सब कुछ किताब में है। आप विरासत, इतिहास को पढ़कर, वर्तमान को समझकर अपनी भविष्य की कार्य योजनाओं को किताब के माध्यम से ही पूरी कर सकते हैं। और उसमें प्रकाशकों की बहुत बड़ी भूमिका रहती है, लेखकों की बहुत बड़ी भूमिका रहती है। मैं तो आपसे इतना आग्रह करना चाहता हूं कि हमारे बड़े बड़े वैचारिक लेखक हैं, उन वैचारिक लेखकों को हमें प्रयास करना चाहिए कि उनके विचारों की अभिव्यक्ति के लिए हम उनकी पहचान ढूंढें, उनको प्रकाशक के रूप में उनका सहयोग करें, ताकि उनके विचार हम दुनिया में पहुंचा सकते हैं। और इसी तरीके से एक एजुकेशन में हो, टेक्निकल हो, मेडिकल का हो, हर सेक्टर के अंदर कितने कोई क्षेत्र बाकी नहीं है जिस क्षेत्र के अंदर हम हमारे विद्वानों का, हमारे विज्ञान टेक्नोलॉजी से लेकर जो हमारी उपलब्धियां रही उसको किताब में लाकर उसको दुनिया में पहुंचाने का काम आप जैसे ऑथर्स ही कर सकते हैं। क्योंकि जब विज्ञान टेक्नोलॉजी बदली, उसके साथ साथ संचार के साधन भी बदले हैं, टेक्नोलॉजी के माध्यम से एक किताब को हम दुनिया में एक क्लिक में पहुंचा सकते हैं। दुनिया हमारी उस ई किताब को ही लाइब्रेरी के माध्यम से देख सकती है। हमने संसद में भी कोशिश की है कि हमारी जितनी भी डिबेट हैं, चाहे आज़ादी के पहले 1857 से लेकर अभी तक, उन डिबेटों का संकलन हमने किया है और डेटाबेस बनाया है, जिससे कभी भी कोई भी डिबेट आप देख सकते हैं। ऑनलाइन आपको वो डिबेट मिल सकती है। किस कानून बनाते समय क्या क्या चर्चा हुई थी, क्या क्या शंकाएं व्यक्त की गई थी, कब पहला संविधान संशोधन हुआ था, उसके बाद जो संविधान संशोधन हुए इसके संविधान संशोधन में लाने के क्या कारण थे, क्या उसके प्रभाव पड़े, इन सबको अब आप एक प्लेटफॉर्म पर देख सकते हैं। इसलिए हमने मेटा डेटा के रूप में नाम से, सब्जेक्ट से, इससे हमने उसको डिजिटल करने का प्रयास किया है। काफ़ी हद तक डिजिटल हो गए हैं। मुझे लगता है कि विद इन 3 मंथ के अंदर संपूर्ण Parliament की जो भी डिबेट्स है वह आपको एक प्लेटफॉर्म पर मिलेगी। आने वाले समय में हमारा प्रयास है कि देश की विधान मंडलों की भी का भी एक platform, one nation one legislative, मतलब एक प्लेटफॉर्म पर आप राज्य की, देश की विधान मंडलों की कार्रवाइयों को, उनके बजट को, उनके नियमों को, उनकी प्रक्रियाओं को, उसके साथ वहाँ हुए कानूनों में परिवर्तन को एक प्लेटफॉर्म पर देख पाएंगे, ताकि जो जो भी देश में परिवर्तन हुए उस परिवर्तनकारी कानून हो, चाहे डिबेट हो, मुद्दे हो, क्योंकि लोकतंत्र के अंदर चर्चा, संवाद, सहमति, असहमति, ये हमारी हमेशा ताकत रही है। और इसीलिए इतनी बड़ी विविधता के अंदर जहाँ अलग अलग भाषा हो, अलग अलग धर्म हो, अलग अलग बोली हो, उन सबको इस लोकतंत्र ने एक साथ जोड़ रखा है। और दुनिया के अंदर भारत का लोकतंत्र समृद्ध हुआ है। हमने लोकतंत्र के माध्यम से ही सामाजिक आर्थिक परिवर्तन किए हैं। आज हमारे कुशल नेतृत्व नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चाहे G20 हो, चाहे विश्व के अन्य चुनौतियां हो, आपदा हो, संकट हो, उन सबको हमने समाधान करने का सामर्थ्य भारत में पैदा हुआ है। इसलिए भारत की ताकत बड़ी है।
और उस भारत की ताकत को, उसकी समृद्धि को, उसकी विरासत को, उसके इतिहास को पहुंचाने में आप सबकी बहुत बड़ी भूमिका है। और इसीलिए मेरा आप सबसे भी आग्रह है कि हम किस तरीके से हमारी संसदीय यात्राओं को ठीक से दुनिया में पहुंचा सकें। हमारे प्राचीनतम लोकतंत्र, जो लोकतंत्र की हमारी प्रक्रियाएं रही, पद्धतियां रही, हमारा लोकतंत्र कोई आज़ादी के पहले, आज़ादी के बाद का लोकतंत्र नहीं, आज़ादी के पहले हमारा प्राचीनतम लोकतंत्र रहा। उस लोकतंत्र की यात्रा को भी समग्र रूप से आप दुनिया में पहुंचा सकते हैं और ये काम आप ठीक से कर सकते हैं। मेरी अपेक्षा है कि आपके पास ऑथर भी हैं और आप खुद प्रकाशक हो। एक विचार मैंने आपको दिया है हमारी लोकतंत्र की यात्रा को दुनिया में पहुंचाने के लिए। मुझे आशा है कि आप इस पर विचार करेंगे और संसद आपका सहयोग करेगी ताकि आने वाली पीढ़ियों को भारत की समृद्ध लोकतांत्रिक विरासत और वर्तमान और भविष्य में जो कुछ भी चुनौतियां रही, उस चुनौतियों को हमने किस तरीके से निपटा और दुनिया के अंदर भारत की प्रगति खुशहाली तय की। इसमें हमारी लोकतांत्रिक यात्रा, हमारी आज़ादी का संघर्ष, ये बहुत बड़ी हमारी सामर्थ्य शक्ति होती है नई पीढ़ी को भी प्रेरणा देने की। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे आशा है कि जिन लोगों को ये पुरस्कार मिला है, जिनको नहीं मिला है, वो और प्रयास करेंगे कि अगली बार उनको भी पुरस्कार मिले। बहुत बहुत धन्यवाद।